Hello friends, this is Pawan Chaudhary, welcome to Physics Wallah. आने वाली mppsc prelims के लिए कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की एक सीरीज में लेके आया हूं और उसमें आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है national park of madhya pradesh, madhya pradesh के महत्वपूर्ण नेशनल पार्क या madhya pradesh के महत्वपूर्ण आपके राष्ट्रीय उद्यान। अगर madhya pradesh की हम लोग बात करें तो madhya pradesh जो है वो देश में सबसे ज़्यादा जो फॉरेस्ट रीजन है एरिया वाइज अगर हम लोग देखें तो madhya pradesh में है। राज्य के कुल क्षेत्रफल का 25.14% जो एरिया है वो एग्री वो आपके फॉरेस्ट एरिया में आपको आता है। और उसी के साथ अगर हम लोग madhya pradesh में आपको देखें तो we have the total 11 national park in madhya pradesh. कई सारे और भी national parks के बारे में बात चलती है, लेकिन अभी के समय पे 11 नेशनल पार्क, 11 national park madhya pradesh में आपको लोकेटेड है। और इन national parks में हम लोग देखेंगे तो madhya pradesh के कुल क्षेत्रफल का तकरीबन 10,890 स्क्वायर किलोमीटर जो एरिया है, 10,890 स्क्वायर किलोमीटर एरिया है, वो आपके फॉरेस्ट के अंदर आपको आता है, जंगल जो स्पेशली national parks और सेंचुरीज के अंदर आपको आता है। madhya pradesh के अंदर फॉरेस्ट की जो शुरुआत है वो हुई kanha national park से। और हम इसमें थोड़ा सा चीज़ों को बहुत शॉर्ट में या रिवीजन टाइप से आपको देख रहे हैं तो बहुत ज़्यादा चीज़ों के डिटेल में हम लोग आपको नहीं जाएंगे। इसकी शुरुआत होती है madhya pradesh के kanha national park से। आपको पता है kanha national park madhya pradesh का पहला नेशनल पार्क है। उसके साथ में ही kanha national park जो है madhya pradesh का पहला टाइगर रिजर्व, पहला नेशनल पार्क और पहला कोई वाइल्ड लाइफ एरिया, कोई आपका सेंचुरी अगर madhya pradesh में स्टैब्लिश हुई तो वो भी कान्हा किसली के अंदर आपको लोकेटेड है। कान्हा और किसली दो अलग अलग जोन्स हैं, इनको मिला के कान्हा किसली नेशनल पार्क या kanha national park आपको बना। कब बना kanha national park? तो 1955 में, 1955 में इसकी स्थापना की गई और अभी के समय पे ये लोकेटेड है madhya pradesh के मंडला और बालाघाट, इन दोनों जिलों में। तो मंडला और बालाघाट दो जिलों में लोकेटेड आपको है। एरिया और वगैरह वगैरह उन चीज़ों में हम लोग नहीं जाएंगे क्योंकि हो सकता है कि आने वाले टाइम पर हर नेशनल पार्क के ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैं आपको बनाऊं ताकि इनके बारे में डिटेल में हम लोग चीज़ें आपको देख सके। तो मंडला और बालाघाट जिलों में लोकेटेड madhya pradesh का पहला नेशनल पार्क, madhya pradesh का पहला टाइगर रिजर्व और माना जाए तो madhya pradesh की पहली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो भी पहले आपको कान्हा हुआ करती। जब आ, आ, ये जो कान्हा वाला रीजन है सेंट्रल प्रोविंस का पार्ट हुआ करता था, बाद में पुराने madhya pradesh का पार्ट बना, तो as a part of old madhya pradesh 1955 में madhya pradesh का पहला नेशनल पार्क आपको एस्टैब्लिश हुआ। अगला नेशनल पार्क है उसका नाम है bandhavgarh national park. बड़ा इंपॉर्टेंट है bandhavgarh national park. क्यों इंपॉर्टेंट है? क्यों 1968 में एस्टैब्लिश हुआ, उमरिया कटनी जिले के अंदर आपको लोकेटेड है। और बांधवगढ़ का आसपास का जो पूरा क्षेत्र है, एक समय पे यहाँ पर जो रीवा के राजा थे या बांधवगढ़ के जो बांधव साम्राज्य है, जो बुंदेल जो बघेलखंड राजा है, उन बघेलखंड राजाओं का यहाँ पर साम्राज्य हुआ करता था। 1968 में इसको नेशनल पार्क के रूप में इसको स्टेटस यहाँ पर या इसको दर्जा आपको दिया गया। अगला नेशनल पार्क है madhya pradesh में, उसका नाम है माधव नेशनल पार्क, माधव राष्ट्रीय उद्यान। कब बना माधव नेशनल उद्यान? माधव नेशनल पार्क जो है इसका एस्टेब्लिशमेंट होता है 1958 1959 में, अठारह सौ उन्नीस सौ अट्ठावन उन्नीस सौ उनसाठ में। अगर देखा जाए तो एक तरीके से माधवराव सिंधिया जो थे, आपके माधवराव सिंधिया फर्स्ट जो ग्वालियर के राजा थे, उनके नाम से इसको माधव नेशनल पार्क कहा जाता है। खैर इसके पहले इसको मध्य भारत नेशनल पार्क कहा जाता था। कुछ रिकॉर्ड्स बताते हैं कि 1955 में ये पहले एस्टैब्लिश हुआ और उस समय मध्य भारत का पहला नेशनल पार्क था। फिर बाद में कई सारी टेक्निकल दिक्कत को सॉल्व करते करते 1959 आया और 1959 में शिवपुरी जिले के अंदर इसको लोकेटेड किया। ये टाइगर रिजर्व के अंदर आपको शामिल नहीं है। इसके पहले कान्हा किसली और उसके बाद हमने जो बांधवगढ़ देखा वो दोनों टाइगर रिजर्व में आपको लोकेटेड। एक अलग से मैं वीडियो लेके आऊँगा जहां पर हम लोग madhya pradesh में इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व, madhya pradesh में इंपॉर्टेंट सोन चिड़िया के अभ्यारण्य हो गए, या आपके खरमोर बर्ड सेंचुरीज हो गई, घड़ियाल या एलिगेटर्स के लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट एरियाज है, कौन कौन से टाइगर रिजर्व्स madhya pradesh में, कौन कौन से संभावित टाइगर रिजर्व हैं, वो तमाम चीज़ें हम लोग एक अलग वीडियो में बात करेंगे। यहाँ पर सिर्फ नेशनल पार्क कब स्टैब्लिश हुआ, किस साल में स्टैब्लिश हुआ। उसके बाद अगला नेशनल पार्क है हमारे madhya pradesh का Sanjay national park, that we call the Sanjay Dubri national park. कहाँ पर लोकेटेड है? 1981 में इसको स्टैब्लिश किया गया और अभी के समय के madhya pradesh के सीधी जिले के अंदर संजय गांधी या संजय नेशनल पार्क, इसको पहले डुबरी नेशनल पार्क कहा जाता था, आज के टाइम पर इसको संजय डुबरी नेशनल पार्क के नाम से आपको जाना जाता है। अगला इंपॉर्टेंट जो नेशनल पार्क है madhya pradesh में वो है पन्ना नेशनल पार्क। तो पन्ना के आसपास के रीजन में आपको लोकेटेड है। कब एस्टैब्लिश हुआ? 1981 में एस्टैब्लिश आपको हुआ। पन्ना जिले के अंदर आसपास के एरिया के जो फॉरेस्टेड एरिया है, क्योंकि अगर पन्ना की हम लोग बात करें तो पन्ना जो है madhya pradesh के जो तीन बायोस्फीयर रिजर्व हैं जो एमएबी में भी शामिल हैं, तो तीन बायोस्फीयर रिजर्व में से एक एरिया है आपका पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व और उसी एरिया के आसपास में पन्ना नेशनल पार्क जो है, नेशनल पार्क का गठन 1981 में 1981 के अंदर आपको किया गया। अगला नेशनल पार्क है पेंच नेशनल पार्क। पेंच नदी के किनारे, पेंच नदी के किनारे पूरा एरिया आपको एस्टैब्लिश है, इसलिए इसका नाम पेंच नदी के नाम से पेंच नेशनल पार्क आपको रखा गया। आसपास कोयले की बड़ी बड़ी जो खदानें हैं, कोयले की बड़ी बड़ी खदानें, बाकी इस प्रकार के एरियाज हैं, वो एरिया भी यहाँ पर आपको एस्टैब्लिश है, तो उसको पेंच नेशनल पार्क के नाम से आपको जाना जाता है। अगला नेशनल पार्क है सतपुड़ा नेशनल पार्क। madhya pradesh का काफी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है। अगर मैं सतपुड़ा नेशनल पार्क की बात करूं तो सतपुड़ा नेशनल पार्क को अभी रिसेंटली आपका जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में दो तीन अलग अलग लिस्ट होती है। एक लिस्ट होती है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जहां पर हम लोग बोलते हैं कि भाई यहाँ पर उसको नेचुरल साइट है, एक होता है मिक्स साइट। तो उस प्रकार से जो नेचुरल साइट है, प्राकृतिक साइट है, तो प्राकृतिक साइट के रूप में, प्राकृतिक स्थल के रूप में इसको अभी अप्लाई किया गया है। उसके बाद 1981 में एस्टैब्लिश आपको हुआ। होशंगाबाद अभी के समय का जो नर्मदापुरम जिला है, नर्मदापुरम जिले के अंदर आपको लोकेटेड, काफ़ी बड़ा एरिया इस नेशनल पार्क का है। टाइगर की संख्या भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक आपको है, लेकिन एरिया बड़ा होने के कारण टाइगर साइटिंग जो है वो एक बड़ी समस्या यहाँ पर आपको निकल के आती है। और इसी के पास में एक सबसे इंपॉर्टेंट प्लेस है madhya pradesh का पचमढ़ी, जो madhya pradesh का पहला ऐसा टूरिस्ट डेस्टिनेशन बड़ा, या madhya pradesh का बोल सकते हैं कि उस समय के हिसाब से इकलौता, अभी तो तामिया वगैरह कई सारी चीज़ें बन गए, तो एक इंपॉर्टेंट हिल स्टेशन के रूप में आपको विकसित किया। आजकल तामिया जो है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, वो भी एक बड़े हिल स्टेशन के रूप में डेवलप हो रहा है। उन तमाम चीज़ों के बारे में भी कभी बात करेंगे। अगला नेशनल पार्क है वन विहार नेशनल पार्क। अब क्या ही नेशनल पार्क है ये, नेशनल पार्क के नाम पे जू है, क्या नेशनल पार्क के नाम पे जू है। Literally one Vihar national park सच में एक जू है। इसको अगर देखा जाए तो इसको जो wild life institute of India है, W I I, W I I ने इसको बड़े जू के रूप में डिक्लेयर किया रखा है। 1983 में एस्टैब्लिश हुआ भोपाल के अंदर। तो भोपाल के अलावा भोपाल है, हैदराबाद है, श्रीनगर है, बैंगलोर है, जितने भी बड़े बड़े शहर हैं, बड़ी बड़ी जो कैपिटल सिटी आपको है, इन कैपिटल सिटी में जो जंगल वाले एरिया होते हैं, फॉरेस्टेड वाले एरिया होते हैं, उन फॉरेस्टेड एरिया को भारत सरकार के द्वारा या उनको एक तरीके से वो जो एरियाज आपको होते हैं वो कि लोग एक तरीके से नेचर से जुड़ सकें, प्रकृति से जुड़ सकें, तो उन शहरों के आसपास के रीजन में इस प्रकार के national parks आपको बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये इन सीटू और एक्स सीटू दोनों प्रकार के कंजर्वेशन आपको होते हैं। इन सीटू कंजर्वेशन का मतलब आपको होता है कि कोई भी एनिमल, कोई भी जानवर जो जंगल में रहता है तो जंगल में ही उसको संरक्षित कर दिया जाए, वो होता है इन सीटू कंजर्वेशन। जैसे नेशनल पार्क हो गए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गए, तो ये क्या होता है, बायोस्फीयर रिजर्व हो गए, ये सब क्या है, ये इन सीटू कंजर्वेशन के एग्जाम्पल है। साथ में एक्स सीटू कंजर्वेशन भी होता है, मतलब किसी एनिमल को उसके जो नेचुरल हैबिटेशन है, प्राकृतिक जहां पर रहता है, वहां से लेके इसको किसी दूसरे स्थान पर आपको स्थापित किया जाए, जैसे चिड़ियाघर हो गया, जू हो गया, तो zoo is the example of the ex situ. तो इन सेतु और एक्स सेतु दोनों चीजें याद रखिएगा। तो 1983 में इन सीतु और एक्स सेतु के रूप में इसका एस्टैब्लिशमेंट, वन विहार नेशनल पार्क का इसका एस्टैब्लिशमेंट आपको किया। उसके बाद अगला नेशनल पार्क madhya pradesh में आपको है, नेक्स्ट national park madhya pradesh में है, है ना। तो नेशनल नेशनल पार्क है आपका फॉसिल नेशनल पार्क, ये ये फॉसिल नेशनल पार्क या इसको घुघुआ फॉसिल नेशनल पार्क के आप माध्यम से यहाँ पर आपको जानते हैं। madhya pradesh में इस प्रकार के दो फॉसिल पार्क आपको मिल जाएंगे, एक घुघुआ फॉसिल पार्क जो डिंडोरी जिले में आपको लोकेटेड है और दूसरा फॉसिल नेशनल पार्क है which is located in the Dhar जिला। तो ये जो फॉसिल नेशनल पार्क है यहाँ पर कई सारे एनिमल के आपको स्पेशली प्लांट फॉसिल है, ये पेड़ों के फॉसिल यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। ये पेड़ का एक फॉसिल आपको दिख रहा है, ये पेड़ का फॉसिल तकरीबन साढ़े छः करोड़ साल पुराना है। तो यहाँ पर धर्मेंद्र प्रधान नाम के एक स्टैटिस्टिकल डिपार्टमेंट के अधिकारी थे, वो एक रिसर्च करने या एक आ, जो मेजरमेंट वगैरह करने जब यहाँ पे आए थे तो वहाँ पर इस प्रकार के पेड़ के फॉसिल उनको मिला और उसके बाद इस पूरे एरिया को डिक्लेयर किया कि भारत के सबसे पुराने पेड़ों के जो फॉसिल है, है ना, पेड़ों के भी फॉसिल होते हैं, पेड़ धीरे धीरे आपको सूख जाते हैं और वो पत्थर की तरह कड़क हो जाते हैं। तो इस तरह का पहली बार हमको मिला। कहाँ पर लोकेटेड है? madhya pradesh के डिंडोरी जिले में आपको लोकेटेड है। अगला जो फॉसिल नेशनल पार्क है madhya pradesh में वो है dinosaur fossil national park. Dinosaur, तो यहाँ पर डायनासोर के अंडे धार और आसपास का रीजन, madhya pradesh में दो ऐसी जगह हैं, एक है धार के आसपास का रीजन, धार मनावर के आसपास का क्षेत्र, और दूसरा एरिया है आपके भेड़ा घाट लपेटा घाट के आसपास का क्षेत्र जो जबलपुर के पास में लोकेटेड। इन दो जगहों पे madhya pradesh में बड़े लेवल पे डायनासोर के स्कल, डायनासोर के अंडे, डायनासोर के नेस्ट हैं, ये आपको मिलते हैं। और इसके लिए भारत सरकार ने 2011 के अंदर, 2011 के अंदर इस नेशनल पार्क को एस्टैब्लिश किया। धार जिले के अंदर ये नेशनल पार्क यहाँ पर आपको लोकेटेड आपको है। उसके अलावा अगला नेशनल पार्क है, उसको नाम है कूनो नेशनल पार्क। तो कूनो नेशनल पार्क तो पिछले एक दो साल से बहुत ज़्यादा चर्चाओं में आपको है, ज़्यादा डिस्कशन में आपको आ रहा है। उसका रीज़न यहाँ पर यह है कि यहाँ पर भारत में पहली बार चीता को रीइंट्रोड्यूस किया है, चीता को पुनर् भारत में उत्पादित या पुनः उसको स्थापित करने की कोशिश की गई है। 2018 में नेशनल पार्क आपको बना और ये नेशनल पार्क आपके जो है स्पेशली जाना जाता है आपके टाइगर, आपके चीता के लिए। तो चीता एक तरह से देखा जाए तो भारत के अंदर 1954-55 में चीता खत्म आपको हो चुका था, चीता को फिर से रीइंट्रोड्यूस किया। तो अभी के समय के श्योपुर और मुरैना जिले के अंदर कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या कूनो नेशनल पार्क आपको लोकेटेड है। अगर मैं ये बोलूँ कि कूनो नेशनल पार्क इसीलिए बनाया गया ताकि जो टाइगर, जो चीता है उनको रीइंट्रोड्यूस किया जाए तो कोई गलत नहीं होगा। चीता को इंट्रोड्यूस करने के पहले यहाँ पर एक प्रोजेक्ट था जहाँ पर जो गिर के जंगल में जो लायन है उन गिर के जंगलों के लायंस को यहाँ पर रीस्टैब्लिश करना था, पुनर्स्थापित करना था। लेकिन वहाँ पर गुजरात सरकार ने अड़ंगा लगाया। उस समय की गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं उन्होंने इसका बड़ा विरोध किया कि गिर का जंगल यहाँ से बाहर, गिर का जो शेर है वो गिर से बाहर आपको यहाँ का बाघ नहीं, आपको नहीं जाएगा। तो उनके विरोध के चलते और कई सारे कानूनी दावपेचों के बावजूद भी है किसी तरीके से ये इसको शामिल नहीं किया जा सके या लायन जो है उन लायंस को यहाँ पे नहीं लाया जा सका। और उसके बाद यहाँ पर जो ऑलरेडी प्रिपेयर थे, तो जब चीता लाया गया तो सबसे पहले चीता जो है वो आपके कूनो नेशनल पार्क के अंदर ही हमारे madhya pradesh में आपको लाए गए। तो ये madhya pradesh के 11 national parks आपको हुए, 11 national parks हुए। I know कई सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें national parks के संबंध में इसमें नहीं है, लेकिन एक शॉर्ट समरी है नेशनल पार्क की कि भाई ये 11 नेशनल पार्क हैं, इस जिले में है और इस साल में एस्टैब्लिश हुए। ऐसा एक और वीडियो मैं आपको लेके आऊंगा जहां पर कई सारे जो प्रोटेक्टेड एरियाज हैं madhya pradesh के, एक बड़ा लेक्चर हम लोग करेंगे। प्रोटेक्टेड एरियाज मतलब national park, wild life sanctuaries, biosphere reserve और तमाम इस प्रकार के जो प्रोटेक्टेड एरिया हैं उनके ऊपर एक बड़ा वीडियो मैं जरूर इस तरह से आपको लेके आऊंगा। ये नया तरीका प्रेजेंट करने का कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा। Thank you very much, have a good day.